इसराइल ने कहा है कि हिजबुल्ला ने आज पाचवी बार एंटी टैंक मिसाइल से हमला किया है गाजा पर चल रहा है इसराइल की बंबारे के बीच अचानक युद का एपिसेंटर लिबनान की तरफ मूर चुका है अगले 24 घंटे में हालात इतने खतरनाक होने जा रहे हैं कि अमेरिका से लेकर रूस तक इस युद में शामिल हो सकते हैं क्योंकि हिजबुल्ला ने अब ऐसे हमले करने शुरू कर दिये हैं जिसका ओर्डर सीधा तेरान से आ रहा है या साहिब अजबार या हाइब पंद्रह अक्टूबर दो हजार देस हिजबुल्ला एक के बादे कई मिसाइल फायर करता है पहला हमला टावर ओड़ गया दूसरा हमला रेडार तबाव हो गया तीसरा हमला एक और अजड़ा तहस नहस हो गया ये जगह है लेबनन और एज्रैल के बॉर्डर पर शीबा फार्म्स का इलाका दुनिया के सबसे खतरनाक बॉर्डर्स में से और यहां बने है इस्रैल के पाँच बहुत ही खदर्ना कटे अड़ा नंबर एक अड़ा नंबर दू अड़ा नंबर ती अड़ा नंबर चार अड़ा नंबर पांट यह जगे गुलान की पहाड़ियों के उत्तर में है और यहां पहाड़ों की उचाई पंदर सौ मीटर तक है नीचे लेबनन का इलाका और यहीं से अटाक लाँच किया गया इस ग्रैफिक से समझ सकते हैं इस इलाके की टोपोग्राफिया कौन कहा मौझूद है कौन सा इलाका किस के पास है अब यहां क्या हुआ बहुत गोर से देखेगा यहां लेबनन के इलाके में हिजबुल्ला का पूरा कंट्रोल है और उसने निकाले तीन बहुत ही खतरनाक एंटे टैंक मिसाइल और मल्टी बैरल रॉकेट रॉंचर यह मिसाइल इरान से सप्लाई की जाती रही है और ऐसी मिसाइलों का हिजबुल्ला के पास बहुत बड़ा जखीरा है हिजबुल्ला ने तीन तरह के अंटी टैंक गाइड़ेट मिसाइलें इस्तेमाल की यह है कॉर्णेट इसकी रेंज 5 किलोमीटर तक है यह रूस की मिसाइल है लेकिन अब इरान इसका देसी वर्जन देलाविया तयार कर चुका है और ऐसी बहुत सी मिसाइल अब हिजबुल्ला के पास है दूसरी है BGM-71-2 एंटी टैंक गाइड़ेट मिसाइल रेंज है 3 किलोमीटर यह अमेरिका में बनी मिसाइल है लेकिन अब इसकी नकल इरान तयार कर रहा है और इसने हिजबुल्ला को सप्लाई की है दीसरी है 85 कॉनकोर्स रेंज 4 किलोमीटर यह भी रूस ने बनाई है और अब इरान में यह तूसान नाम से तयार की जा रही है तीनों मिसाइल बहुत ही घातक हैं और जिस तरह से इन्होंने इसरेल के अट्टे उड़ाए है उससे यह बात साबित हो जाती है इस भुल्ला का दावा है कि उसने यह हमला लेपनन में इसरेल के हमले के जबाब में किया इसरेल के हमले में एक पत्रकार की मौत होई है जबकि कई घायल होए है इस वीडियो में देखा जा सकता है कि कुछ पत्रकार घायल हालत में है और पास ही एक गाड़ी जल रही है इसरेल पर इस हमले का आरूप लगा है अब लेबनन में इस मॉर्डर को लेकर इस्राइल को लेकर बहुत गुस्सा फैल चुका है इस्राइल के खिलाब बेरूत में लगातार प्रदर्शन हो रहे है इसी को देखते हुए अब भेजबुल्ला ने क्या किया है वो बहुत गौर से देखिएगा सबसे पहले इस्राइल का अड़ा नमबर एक शतुला इलाके में बने इस अड़े पर हिजबुल्ला ने किया पहला हम्डा हिजबुल्ला ने कॉर्नेट मिसाइल से अटेक किया जो सीधा जाकर इस्राइल का एक टावर उड़ा देती है हेजबुला की ये रेंज देखकर इस्रैल के कैम्ट में खलबली सी मच गई चोकि निशाना भी बिल्कुल सकीक लगा और टावर पूरी तरह से तबाह हो गया इसके बार टारगिट बना इस्रैल का अड़ा नमबर दो ये भी शतुला इलाके में है और यहां हेजबुला ने किया दूसरा हमदा इस बार हेजबुला ने वीजियम 71 टो एंटी टैंक गाइड़ेट मिसाइल का इस्तिमाल किया अमेरिका में बनी ये मिसाइल इतनी सटीब है कि इसने ठीक रेडाय स्टेशन को तबाह किया ऐसा निशाना देखकर कोई भी दुश्मन डर जाएगा इसके बार टार्गेट बना इस्रेयल का अड़ा नमबर थी ये भी शतुला इलाके के करीब है और यहां हेजबुला ने किया तीसरा हमदा इस बार हेजबुला ने कॉंकर्स एंटी टैंक गाइड़ेड मिसाइल फायर की रूस की ये वायर गाइड़ेड मिसाइल भी इसरेयल के एक ठिकाने को खत्म कर देती है इसके बाद चौथे और पांच्वे अड़े पर भी हेजबुला अपनी बाकी मिसाइलों और मल्टी बैरल रॉकेट लॉंचर से हमला करता है और उनका भी वही हश्र होता है जो बाकी अड़नों का हुआ है हजबुला का दावा है कि इन हमलों में इसरेयल को भारी नुकसान हुआ है और उसके कई सैनल दिमारे गये है समझ लीजे कि इस वक्त इसरेयल और लेबनन के बॉर्डर पर आग लगी हुई है और ये सब कब युद्ध को दस गुना भड़का सकते है इसके बारे में दुनिया में सिर्फ चार लोग जानते है पहले हैं इसरेयल के प्रधान मंत्री बैन्यमिन नीतन याहू दूसरे हैं इरान के राश्चबते इब्राहिम रईसी तीसरे हैं अमेरिका के राश्चबती जो बाइट है और चौते हैं यॉर्प से लेकर अमेरिका तक सब को हिला देने वाले रूस के राश्चबती व्लाद में रखोते है लेकिन इस वक्त सबसे ज़ादा एक्टिव एरान है इरान के विदेश मंतरी हुसैन अमीर अब्दल्ला हिया ने कहा है कि अगर इस्राइल ने खाजा पर बंबारी नहीं रोकी तो हिजबुला ने ऐसी तयारी की होई है कि इस्राइल में जलजला आजाएगा इरान के विदेश मंतरी ने 48 घंटे में वो कर दिखाया है जिसका तेल अवीब से लेकर वाशिंटन डी सी तक खौफ फैला हुआ है इस्राइल को लेकर इरान की वार डिप्लोमेसी इस स्वक्त युद्ध के कई फ्रंट खोल चुकी है सौधी अरब के क्राउन प्रिंस मुहम्मद बिन सल्मान से इरान के राश्रबती इब्राहिन रईसी की बादचीत के बाद 48 घंटे में इरान की विदेश मंत्री ने इराक का दोरा किया वहां के राश्रबती से मिले इरान की विदेश मंत्री ने सीरिया जाकर वहां के राश्रबती से मुलाखात की हुसायन अमीर अब्दुल्ला हियां फिर लिबनन गए और हेजबुल्ला की लीडर्शिप से मिले इसके बाद वो कतर आए और वहां की विदेश मंत्री से मीटिंग करने के बाद हमास की लीडर्शिप यानि इसमाईल हानिया से मुलाखात की सवाल है कि क्या 48 गंटे के अंदर इरान और इस्रेल के बीच बड़े युद्ध की तयारी हो चुकी है इस्रेल ने भी लेबनन बॉर्डर पर हमले का वीडियो जारी करके बताया है कि वो हेजबुल्ला को छोड़े का नहीं लेकिन अपनी ताकत दिखाने के लिए हिजबुल्ला ने अपने वीडियो वाइरल करने शुरू कर दिये है हिजबुल्ला के इस वीडियो में बताया जा रहा है कि वो इस्रेल पर हमले के लिए तयार है इस वीडियो में हिजबुल्ला का मेसेच साफ है कि उसका अटैक ऐसा होगा जो इस्रेल रोक नहीं पाएगा इस वीडियो में हिजबुल्ला का मिलीशिया कमांडो अपरीशन की तरफ इशारा कर रहा है इस वीडियो में हिजबुल्ला बता रहा है कि उसके कमांडो मोटर साइकल पर आएंगे और इस्रेल की सेना भागती हुई नजर आएगी हिजबुल्ला ने बहुत साफ साफ शब्दों में कह दिया है कि वो इस्रेल पर हमला कर देगा अगर इज्रेल की सेना फिलिस्तीन के घाजा में घुसी तो वो उत्तरी सीमा की तरफ से इज्रेल पर चढ़ाई कर देगा इज्रेल और लेबनन के बीच करीब 130 किलो मीटर लंबा बॉर्डर है और यहां सेयुक्त राश्ट की शांती सेना तैनात रही है इसमें भारत की फौज भी शामिल है इस सुवक्त इज्रेल को गाजा से ज्यादा इस बॉर्डर की टेंशन है क्योंकि अगर इज्रेल गाजा में घुसा तो हिज्बॉल्ला उत्तर की तरफ से इज्रेल पर हमला बोल देगा Hezbollah fighters fired an anti-tank missile towards Israeli troops. There was a short battle and the situation eventually calmed down. Afterwards Hezbollah sent drones into Israel and also fired surface-to-air missiles against an Israeli aircraft. All of those two attempts were successfully intercepted by the IDF but the situation on the northern border remains very tense and we are monitoring the activities of Hezbollah very closely with additional enhanced capabilities in the north prepared for any eventuality that may happen. दक्षन लेबनन और उत्तरे इज्रेल के बीच जो बोडर है वहां तनाव बहुत ज़्यादा है यहां अफरात अफरी के बीच खामूशी है जो तूफान से पहले देखी जाती है इसलिए यहां के लोगों को भी पता है कि बहुत जल्दी युद्ध का एपी सेंटर गाजा से निकल कर लेबनन तक पहुँच सकता है यहां तैनाथ संयुक्त राश्र की सेनाएं भी अलर्ट मोड पर है लगातार पेट्रोलिंग हो रही है इसरेल की सेना ने अपना गोला बारूत तयार रखा हुआ है तोपों से जो गोले फायर किये जाएंगे वो पहले से ही रेडी मोड पर रखे गए है इसरेल की रिजर्व फोर्स भी आसपास के इलाखों में तैनाथ की जा रही है ये हम भी गाड़िया है जो लगातार यहां तक पॉच पहुचाने में लगी हुई है 2006 के बाद इस बॉर्डर पर इससे जादा तनाव नहीं देखा गया और अब हिजबुल्ला की वानिंग के बाद सब की नजर इरान पर भी है और उसके एक दोस्त सीरिया पर भी है इसरेल के गोलां की पहड़ियों पर भी टेंक पहुचा दिये गए हैं ये जगा सीरिया का हिस्सा था लेकिन 1966 में युद्ध के बाद इसरेल ने सीरिया के इस हिस्से को अपने में मिला लिया और तभी से ये इसराइल के कंट्रोल में है देखा जाए तो इस वक्त पूरे पश्य मेश्या में युद्ध की चंगारी पहुँच चुकी है इसराइल से लेकर घाजा और घाजा से निकली गया आग अब लेबनन पहुँच चुकी है चंगारी, सीरिया और इरान में भी नज़र आ रही है इस वक्त अमेरिका का एक और एर्क्राफ केरियर इसराइल की सपोर्ट के लिए रवाना हो चुका है पहले जेराल्ड पोस और आप आइजन हावर अमेरिका का आक्शन बता रहा है कि वो इरान और हजबुल्ला को हर हाल में लोकने वाला है अमेरिका ने अपना दूसरा एर्क्राफ केरियर तब भेजा है जब इरान ने दोटूक शब्दों में काए कि इसराइल ने गाजा पट्टी में हमले नहीं रोके तो वो भी युद्ध में उतरने के लिए तयार है इसराइल का इरादा बिलकुल क्लियर है हमास के हर आतंकी का नाश इरान का इरादा बिलकुल क्लियर है हमास के खात्मे को बचाने के लिए युद्ध में कूदना है अमेरिका का इरादा बिलकुल क्लीर है इसरेल को हिजबुल्ला से, हमास से और सबसे बड़े दश्मन इरान से बचाना है मामला फस गया है इसरेल, फिलिस्तीन, जुद्ध का फंडा अब इरान और अमेरिका के गले में भी फसता जा रहा है अमेरिका ने अपना एक और एरक्राफ्ट करियर भूमद धिसागर में उतार दिया है आईजन हावर अमेरिका का दूसरा एरक्राफ्ट करियर है जो भूमद धिसागर पहुंचने बाला है इस सेयरक्राफ्ट करियर की डीटेल जानकर आप चौंक जाएंगे कि ये किस कदर का शक्तिशाली है लेकिन इस सेयरक्राफ्ट करियर की डीटेल में जाने से पहले जो बाइडन के भेजे इस युद्दपोत के भूमध धिसागर में उतरने की टाइमिंग समझ लीची ये समझना बहुत जरूरी है क्योंकि रण भेरी बच गई है एरान और अमेरिका किसी भी वक्त एक दूसरे के खिलाफ मैदान में उतर सकते हैं यूसस ड्विट डी ऐसन हावर, सीविन 69 अमेरिका ने एसरेल के सपोर्ट के लिए तब भीजा है जब एरान ने एसरेल को खुली धमकी दी है युद में कूदने की धमकी, एरान ने कहा है के एसरेल गाजा पट्टी पर ततकाल हमले बंद करे वरना वो हमास के सपोर्ट में मैदान में उतरेगा जनायात जन्गी रजीम कुदकुश जहली दर इसराईल अलेह शहरवन्दान व गेर नजामियान दर गज़ फूरन मतवगफ शबद शायद साथ दीगर खेली दीर बाशने लबनन में हिजबुल्ला को इरान का समर्थन हासिल है और यही हिजबुल्ला जब घाजा पट्टी से हमास ने इसरेल पर हमला किया तो दूसरी ओर से इसने भी इसरेल के खिलाफ रॉकेट डागने शुरू करती है हिजबुल्ला ने दावा किया है कि उसके लड़ाकों ने विबादित ख्षत्र में पांच इसरेली आउटपूस्ट पर हमले किया है तो इस सुवक्त इसरेल चारों तरफ से घिरा हुआ दिख रहा है अमेरिका का मदद के लिए पहुँचना भी तैमाना जा रहा था आपको आगे दिखाएंगे कि इसरेल के सपोर्ट में अमेरिका ने सिर्फ समंदर में युदपूत नहीं उता रहे है बलकि आस्मान में भी पहरा कैसे सब्च पर दिया है लेकिन उससे पहले एरान के विदेश मंद्री का एक और वक्त तब दिसुन लीचे क्योंकि एरान क्या करने जा रहा है एरान की इसी बोली वानी का रियाक्शन भूमद्ध सागर में देख रहा है जब अमेरिका के दो एरक्राफ्ट करियर एजरेल के खिलाफ किसी भी हमले का मोतोर जबाब देने के लिए लगबग तयार कड़े है जेराल फोर्ड पहुँच चुका है और आईजन हावर पहुच रहा है आईजन हावर स्ट्राइक किस्म का युद्ध पोत है जो परमाणू हत्यार अत्याधुनिक फाइटर जेट और रेडार सिस्टम से लेस है अमेरिका के इसके जरिये हिजबुल्ला या इरान को चेताने की कोशिश है अमेरिका इस्रेल की यारी की कहानी भी बहुत दिल्चस्प है लेकिन उसकी डीटेल आगे क्योंकि दुनिया भर के एक्सपर्ट को इस वक्त चिंता सता रही है कि रूस योकरेन युद्ध में एक देश ही परमाणूशक्ति संपन्न है फिलिस्तीन इस्रेल युद्ध में तो कई परमाणूशक्ति संपन्न देश एक साथ टकरा सकते हैं उसके बाद क्या होगा मन्थन जारी है यूएन खुला है यूरोपियन यूनियन विचार कर रहा है इरान अमेरिका का आमना सामना टालने की तैयारी शुरू हो चुकी है लेकिन इस बीच इरान से लेकर लेबनन तक खौल रहा है इस समय यूद्ध पोट जेराड फोड पहले से ही पुर्वी भूमते सागर की निगरानी कर रहा है और अब एक और महाशक्ति साली यूद्ध पोट इसराइल की सपोर्ट के लिए अमेरिका की तरप से आ रहा है अमेरिका को भी ये असपस्ट हो चुका है कि अगर इसराइल के पच्च में खड़े नहीं हुए तो इरान हमास और हिजबुल्ला के बल पे इसराइल को कमजोर कर सकता है अमेरिका खुल कर फ्रंट पर खेल रहा है और इरान की राश्योपती इब्राहिम रईसी भी पीछे नहीं है कहा जा रहा है कि अमेरिका इसराइल और सौधी अरब के बीच दोस्ताना संबंध स्थापित कर इरान को अलग थलग करना चाहता था इरान इस वक्त जिस हमास के समर्थन में उतरा है उसकी आवाज बंद करना चाहता था लेकिन इस बीच इरान ने खेल खत्म कर दिया युद्ध रोकने के लिए अमेरिका ने दूसरा युद्ध पोत भेजने का फैसला किया है। अमेरिका ने इसराइल भेजे हैं। भूम अद्धिसागर में उनकी तैनाती युद्ध वाली कहानी ही बया करती है। प्रती घंटा है। आई जनावर पर एडवांस फाइटर तैनात हैं। इस पर 56 फाइटर जेट और हेलिकॉप्टर तैनात किये जा सकते हैं। ये इसकी शमता है। इसी के साथ में ये वही वार्शिप है जिसने खारी युद्ध में एहम भूमिका निभाई थी। आई जनावर में 1977 से अमेरिका नौसेना में हैं तो आप समझ गए होंगे कि कितना महत्पून है ये एक्राफ्ट केरियर जो अमेरिका की ओर से भेजा गया है। अमेरिका के पास दुनिया का सबसे शक्तिशाली नौसेनिक बेडा है। अमेरिका इसकी ताकत का एसास पूरी दुनिया को कराता रहा है। इसरेल के साथ अमेरिका के खड़ा नहीं होने की दशा में इसरेल का स्तित्त बच पाएगा कहना मुश्किल है। क्योंकि इस्राइल पर इरान जैसे देशों की गिद्ध द्रिष्टी जमी रहती है। इरान जैसे देश अब तक कोबूल नहीं कर पाए हैं कि अर्भों के बीच एक यहूदी देश बसा है। यही कारण है कि हमास और हिजबुल्ला जैसे संगठनों को खाज पानी देकर इरान उन्हें पालता रहा है। और यही वज़े है कि अब अमेरिका अपनी हैसियत दिखा रहा है। एक्राफ्ट केरियर आई जनावर के पहले अमेरिका ने जराल फोर्ड को भूम अद्दे सागर में उता रहा है। इसके बारे में हम आपको बताते हैं। परमाडू हूर्जा से चलने वाला जराल फोर्ड च्हेतर मीटर उंचा है। इस तरह इसकी उंचाई दिल्ली के कुतुम मिनार की 73 मीटर से उंचाई से भी ज्यादा है। अब आप अज़ा लगा ये कितना उंचाई रहा है। इसकी शमता एक लाख टन से भी ज्यादा बताई जाती है। इस पर एक साथ 70 फाइटर जेट ले जाने में ये सक्षम है। इसकी रफतार है 56 किलोमीटर प्रति घंटा। इसे चलाने के लिए 4500 नौसेनिक तैनात कर दिये गए है। एर्क्राप्ट करियर आइजन हावर और जेराल फोर्ट दोनों वार्शिप परमानुख शक्ती से संचाली थे। और क्षत्र में किसी भी प्रमुक शक्ती से मुकाबला करने के लिए भूमी पर हमला करने वाली मिसाईलों और F-18 लड़ाकों विमानों में सैन्य शक्ती रखते हैं। अमेरिका के रक्षा मंतरी लॉयंट आस्टिन ने कहा है कि स्ट्राइक ग्रुप को आदेश दिया है कि वो भूमध इसागर में उत्तर में अपनी पोजिशन ले ताकि इस युद्ध को बढ़ने से रोका जा सके। इसरेल युद्ध नहीं फैलने से रोकने की बातों के बीच समंदर और आकाश दोनों में सुपर एक्टिव हैं। इसरेल घाजा को मिट्टी में मिला रहा है और अमेरिका समंदर और आस्वान से उसके निगरानी कर रहा है। समंदर में इस्रैल को अमेरिका का सपोर्ट देखा, अब आस्मान में देखिए। अमेरिकी बलके इस्थिती में वृद्धी इस्रैल की सुरक्षा के लिए सन्युक्त राज्य अमेरिका की द्रिण प्रतिबद्धता और इस युद्ध को बढ़ाने की कोशिश करने वाले किसी भी राज्य या गैर राज्य को रोकने के हमारे संकल्ब का संकेत है। अमेरिका के मुद्धे पर आकर अटक गया है। अमेरिका के प्रतिबन से बॉखलाया इरान चाहता है कि वो अमेरिका को अपनी ताकत का एहसास करा है जिसके पास परमानू बंभी है और बेहतरीन डोन भी। इरान को ये भी लगता है कि अगर वो इस युद्ध में कुदता है तो अरब देशों के अलावा चीन और रूस भी उसका साथ देंगे। ये सही है कि इरान अमेरिका से टकराया तो जंग होगे। वो रूस योक्रेन महा युद्ध से भी बड़ा, विनाशन और मौतों आली होगे। लेकिन इसके बीच का सच है कि दूनों युद्ध भड़कार हैं। इरान, हमास या हिजबुल्ला का साथ नहीं छोड़ सकता, तो अमेरिका भी इसरैल को धोखा नहीं दे सकता। अब भी उसके दो युद्ध को थी समंदर में उतरे हैं। जरूरत पड़ी तो अमेरिका भूमध इसागर को अपनी नौस्यानिक शक्ती से मत देगा। लेकिन समस्या ये है कि इरान अपना परमाणो बम लेकर सिर्फ इतराता रहेगा। या इसरैल के अंत के लिए इरान के राश्वपते इबराहीम रैसी भी कोई बड़ा वैसला ल तो अमेरिका भी अपना समुदरी बेडा लेकार भूमध इसागर में पहुंच चुका है तो ब्लादर में पुतिन क्या कर रहे हैं ये भी आपको बताएंगे। या पिर चीन ने कौन सा कदम उठाया है जो इसराइल को पीछे हटने पर मजबूर करना है। खाजा का जमीनी महायुद छेडने वाला है। करीब साड़े तीन सो वर किलोमेटर लंबी पट्टी अब पूनी पट्टी बनने वाली है। और इसी लिए इसराइल के प्रधान मंत्री बॉलेट प्रूप कवच पहन कर खुद आर्मी के कैम्प में पहुँच गया। नीतन याहू इसराइल के सैनिकों से मिले, कमांडर से मिले और उनसे कहा कि युद्ध की तैयारी पूरी कर लो। महा समर का वक्त आ गया है। इसराइल के लिए सबसे जादा खतरनाक शक्त प्रधान मंत्री के रूप में काम कर रहा है। और यही इस वक्त नजर भी आ रहा है। फिलिस्तीन और अरब देशों के अख़बान घाजा पट्टी की जो खबरें चाप रहे हैं। उसके मुठाबिक अब तकी ग़ाजा पट्टी के अंदर करीब 5,000 से जादा लोग मर चुके हैं। गाजा पट्टी के अंदर अब तक 700 से जादा बच्चे मर चुके हैं। साढ़े 4-600 से जादा महिलायें मर चुकी हैं। कई अर्बी भाशा के अकबार दावा कर रहे हैं कि जितने लोग भी गाजा पटी के अंदर माने जा रहे हैं। उनमें से 66 प्रतिशत महिनाएं और बच्चे हैं। गाज़ा पट्टी के हालात इस वक्त ये हैं कि गाज़ा पट्टी के अंदर 35,000 परिस्तिनी सिर्फ एक अस्पताल अल-शफा में शरण दिये हुए है और उन्हें उमीद है कि इस्रेल यहां पर एर बॉमी नहीं करेगा क्योंकि यह एक अस्पताल है लेकिन अगर यहां भी हमास ने अपना अट्टा बना लिया तो फिर क्या होगा? यह इस्रेल ही तै करेगा फिलहा यह उक्रेन को मंबारी करके और मिसाइलों पर मिसाइले वर्सा कर लगु लुहान करने वाले पुत्र घाजा पट्टी के दर्ग से तड़ रहे है साथ अक्टूबर को जब इस्रेल पर हमास ने आतंकवादी हमला किया था करीब अन्तालीस घंटे तक पोथन चुपी साथे रहे हैं उनका कोई वायान सामने नहीं आठ लेकिन हमने के दो दिन बाद पोथन ने बेहदर अनमेती खमला करते हुए अमेरिका पर गे निशाना साथ कि अमेरिका के मिडल इस्ट पॉलिसी पेल हो गई है कोजयी साथ एंट, को worry collect that इस ओमल 영상 ओ crowded like हैंने रहीं हैं इसन सामने के थार एंट वस को अजयर बाद बिई JUंव नगarmed वोग रहा हमास के सियुद में बहार पार पहर पता है। इज्राइल के बीच समझोता खटाई में पड़ गया है तो दूसरी तरफ अरब के इसलामिक देशों में अमेरिका के खिलाब नफरत भड़ा कुठी है लेपनन में हजारों लोग सडकों पर उतर कर इज्राइल के खिलाब नारे लगा रहे हैं जॉर्डन में 70,000 लोग अमान में उस सवक्त सडकों पर उतराए जब अमेरिका के विदेश मंत्री अंटनी ब्लिंकन जॉर्डन में ही मौचूद थे इसी तरह तुर्की में भी जम कर विरोध प्रदर्शन हुए है इजिप्ट में भी ये आग सुलकी हुई है और इसी लिए अमेरिका के विदेश मंत्री को मेहनत करनी पड़ रही है मिडे लीस्ट में भागा दोड़ी करनी पड़ रही है जॉर्डन, कदर, सौधी अरब और संयुक्त अरब अमिरात के दौरे पर अमेरिका के विदेश मंत्री अंटिनी ब्लिंकन जा चुके है और अब एक कदम आगे बढ़ाते हुए बेहद कूट नितिक तरीके से पोतिन ने इसरेल पर निशाना साथ दे हुए कहा है कि इसरेल पर हमला हुआ है हमला जरूर गलत है लेकिन घाजा पट्टी पर अंधा धुन बंबारी भी गलत है इस वक्त सबकी नजर इसरेल की आर्मी से ज्यादा उसकी एफोस पट्टी की है इसरेल ने पिछले कुछ वर्ष्टों में ऐसे फाइटर जेट अपनी वायू सेना में शामिल किये है जिसकी तक्कर का कोई जहाज पूरे पश्ची मेशे में नहीं है कहा जा रहा है कि इसी वज़ा से इसराइल ने अब ऑपरेशन फोकस्टू की तैयारी करी दिए है बारा घंटे अचारा घंटे 24 खंटे 36 खंटे 48 खंटे लाद वर इसराइल ने गाज़ा को कितने घंटे में फत्र करने का ब्लैन तैयार किया है इसराइल के मताबिक अगले 48 खंटे हमास पर बहुत भारी है क्योंकि हमास का सर्वनाश करने के लिए इसराइल ने अपने शक्तिशाली लड़ाको विमानों को जंग में उतार दिया है गाज़ा की तबाही की जो तजवीरे सामने आ रही है उससे ये बात शीशे की तरह साफ हो गई है कि इसराइल के लड़ाको विमानों ने गाज़ा का सर्वनाश शुरू कर दिया है हमास का सर्वनाश वीडियो नमबर दो हमास का सर्वनाश वीडियो नमबर ती हमास का सर्वनाश वीडियो नमबर चार हमास का सर्वनाश वीडियो नमबर पांच ये पांच वीडियो तो बस बान की है इस्रेल के लड़ाकों विमान लगातार गाजा पर कहर बरपा रही है हमास से इंतगाम के लिए इस्रेल ने अपने ताकत पर लड़ाकों विमानों को जंग में उतार दिया है हमास के लड़ाकों को धेर करने के लिए इस्राइल के फाइटर जेट पूरी तरह एक्शन मोड में है इस्राइल के एर स्ट्राइक से गाजा का बुरा हाल है इस्राइल के लड़ाकों विमान अपनी पूरी ताकत से हमास पर बड़े बड़े हमले कर रहे हैं हमलों से कई मंसेलों की इमारतें ताश के पत्कों की तरह बिखर रही हैं उची-उची इमारतों के मलबे में बदलने में देर नहीं लग रहा है इसरैल एरफोर्स के मुदाबिक पिछले 20 घंटों में 2400 से अधिक हमास के चेकानों पर एरस्ट्राइक की गई है इस एरस्ट्राइक में इसरैल के तरब से 2000 टन बम गिराए गए हैं वैसे तो इसरैल के एरफोर्स के पास जंगी हवाई जहाजों का बहुत बड़ा बेड़ा है लेकिन उसका सबसे शक्तिशाली लड़ाकों विमान F-16 IS है जो F-16 का इसरैली मॉडल है इसरैल की वायूसेना 2000 से ही इन लड़ाकों विमानों का इस्तिमाल कर रही है इन 23 वरसों में इसरैल के पाइलट को F-16 से दुश्मन देश को मलबे में बदलने की महारत हासिल कर ली है F-16 की गिनती दुनिया के सबसे सुरक्षित और भरोसे मन लड़ाकों विमानों में होती है दावा किया जाता है कि अमेरिका में बना F-16 लड़ाकों विमान अगर अपने पर आ जाए तो किसी भी लड़ाई का रुख मोड सकता है F-16 के इसराइली मॉडल में इसराइल के दुश्मनों को ध्यान रखकर कुछ खास बदलाव किये गए हैं आपको बताते हैं इसकी रफ्तार है 2414 किलो मीटर प्रती घंटा अप अंदाजा लगाई है कितनी तेज है और इसके साथ इसकी रेंज है 4220 किलो मीटर यानि एक उडान से ये इतनी दूर जाकर हमला कर सकता है यानि 42 सो बीस किलो मीटर रेंज में ये दुश्मन का सपाया कर सकता है F-16 एडवांस हत्यारों से लेस लड़ाकू विमान है इसराइल के एफोर्स ने इसमें हवा से हवा में मार करने वाली मिसाईले लगाई है साथी साथ इसमें हवा से जमीन में मार करने वाली मिसाइलों से लैस भी इसे रखा है ये खूबिया इसकी आपके सामने है F-16 सिंगल इंजिन वाला मल्टी रोल लड़ाकू विमान माना जाता है यानि ये किसी भी तरह की उपरेशन को अंजाम देने में सक्षम होता है इसराइल का ये लड़ाकू विमान पच्चास हजार फीट तक की उचाई पर जाने के लिए सक्षम है F-16 सिंगल इंजिन वाला मल्टी रोल लड़ाकू विमान है यानि ये किसी भी तरह के उपरेशन में काम कर सकता है दिन हो या फिर रात गर्मी हो या फिर बरसाइल अमेरिका से इसराइल को मिला ये खास लड़ाकू विमान किसी भी मौसम में बम और मिसाईलों से हमला कर सकता है इसराइल छे सो से अधिक लड़ाकू विमानों से हमले कर रहा है साथ ही साथ तीन सोर रॉकेट लॉंचरों से घाजा पर बारूद की बरसात हो रही है जंग के लिहाद से F-16 फाइटर जेट को एक विश्व सनी और ताकतवर विमान माना जाता है यही वज़े है कि घाजा के खिलाब फवाई हमले में इस्रेल की एरफोर्स का बलरा बहुत भारी है F-16 फाइटर जेट के लंबाई 49 फीट, 5 इंच और चौड़ाई 32 फीट, 8 इंच है यह Advanced Radar System से लेसे, इस लड़ाको विमान का वजन 9.2 टन है और यह एक बार में 21.6 टन वजन लेकर उड़ सकता है ऐसा पहली बार में ही है, जब इस्रेल के लड़ाको विमानों ने रण भूमी में अपनी ताकत दिखाई है इससे भी पहले दुनिया इस्रेल के लड़ाको विमानों का लोहा मान चुकी है 1956 से लेकर अभी तक, कैसे इस्रेल के लड़ाको विमानों ने अपना युद्ध कोशल दिखाया है इसे आगे बताएंगे भी और दिखाएंगे भी लेकिन उससे पहले अभी इस्राइल के अरफोर्स के सामने कितनी बड़ी चुनौती है इसे समझना सरूरी है फिलिस्तीन के साथ जंग में इस्राइल के लड़ाको विमानों का सामना इरान के फाइटर जेट से हो सकता है इस्राइल के लड़ाको विमानों को जवाब देने के लिए सीरिया के जंगी जहाज भी सामने आ सकते हैं साथ ही अगर युद्ध आगे बढ़ गया तो मिसर के लड़ाको विमान भी इस्राइल से लोहा लेने आस्मान में मोचा समाल सकते हैं कहते हैं लड़ाकों विमान किसी भी युद्ध का रुक बदल देते हैं अगर फाइटर जिट बारूद बरसाना शुरू करते हैं तो दुश्मन देश के लिए सबसे बड़े सिर्दर्द साबित होते हैं युद्ध की भाषा में कहा भी जाता है कि चाहे जंग का तरीका कितना भी क्यों न बदल जा युद्ध में बढ़त लेने के लिए लड़ाकों विमान सबसे कारगर साबित होते हैं इसरैल के पास कुल 601 लड़ाकों विमान है जिसमें सबसे अधिक 175 F-16 फाइटिंग फालकन लड़ाकों विमान है इसके अलाबा 84 F-15 इगल विमान है 25 F-15 स्ट्राइक इगल लड़ाकों विमान है इसके साथ ही इसरैल के एरफोर्स के पास F-35 लाइटनिंग लड़ाकों विमानों की तादाद 49 है इसके अलाबा 75 नए F-35 लाइटनिंग विमानों का एजरेल ने ओर्डर दे रखा है F-16 फालकन को दोनिया के भरोसे मन फाइटर जेट्स में से एक माना जाता है यही वज़ा है कि एजरेल के होसले बुलंद है इसरेल की वायुसेना इन विमानों से घाजा में लगातार बम बरसा रही है मिसाइलों से हमास के ठेकानों को निशाना बना रही है घाजा की धर्ती पर आई गे बारूदी तबाही इसकी गवाही भी दे रही है इससे पहले भी इस्राइल की वायुसेना जंग में अपनी ताखत का मुझाहिरा कर चुकी है आज जो इस्राइल की सीमाएं हैं वो साल 1967 में हुए उस खास गुद्व के बाद आकार ली जिसमें इस्राइल अकेला 6 दिनों तक 3 मुस्लिम देशों से लड़ता रहा तब इस्राइल ने एक साथ सीरिया, मिस और जॉर्डन को हरा कर अपना वर्चस स्थापित किया था 1967 में हुए उस जंग में इस्राइल ने सबसे पहले अपने लड़ाकों विमानों से मिस्र पर एरस्ट्राइक किया था जिसके बाद 6 दिन तक भीश और संग्राम हुआ और मिडल इस्ट का नक्षा बदल गया इस पार भी इस्राइल के एक पोर्स में गाजा के खला अपनी पूरी ताकत जोक रखिये जिसका साइड एफट गाजा के धर्थी पर साफ साफ दिख रहा है